जै स्री कृष्णा आज निर्जलाई का दसी पर आईए सुनते हैं गीता का यह अध्यार स्री कृष्ण भगवान बोले हे पार मुझ में मन लगा करके मेरी ही आश्रे होकर योगा भ्यास करते हुए मेरी स्वरूप का संसे रहित पूर ज्यान होगा सो सुनो बिज्ञान के सहित वह पूर ज्यान मैं तुम्ही सुनाता हूँ जिसके जानने से तुमको इस लोक में कुछ जानना सिएस न रहेगा सहस्त्रों मनुष्यों में से कोई एक सिध्धी प्राप्ती के लिए यतन करता है और उन यतन करने वाले सिध्धों में से जो कोई भी मुझे ठीक से जान पाता है प्रिथ्वी, जल, अगनी, वायू, आकाश, मन, बुध्धी और अहंकार यह आठ प्रकार की मेरी प्रकृती माया है इस प्रकृती को अपरा अचीतन अर्थात जड़ कहते हैं और हे महाबाहो इससे दूसरी प्रकृती चीतन है जिसने संपूर जगत धारण किया है इनही दोनों प्रकृतियों से सब प्रारी मात्र उत्पन होते हैं ऐसा जानो यह प्रकृतियां हमीसे उत्पन हुई हैं इस प्रकार जगत की उत्पत्ती और प्ररेका कारण मैं ही हूँ हे धनन्जय धागे में जिस प्रकार मली पिरोई जाती है उसी भाती यह संसार मुझे में गुथा हुआ है मुझे परे और कुछ भी नहीं है हे कुंती पुत्र जन में रस में मैं ही हूँ चन्रमा और सुर्य में प्रभा मैं ही हूँ शब बेदो में प्रडव मैं ही हूँ आकाश में सब्द तथा पुर्षो में जो पवरुष मैं ही हूँ हे अर्जुन प्रीथवी में जो सुगंध है तथा यगनी में तेज मैं ही हूँ सब प्रारियों में जीवन और तपस्यों में तप मैं ही हूँ ये पार संपूर प्रारियों में सनातन बीजरूप मुझको ही जानना, बुधि मानों में बुधि रूप और तेजश्यों में तेज मैं ही हूँ हे भारतगर काम और रोग रहित बल्वान पूर्शों में बल और पूर्शों में धर्म के विरुध न जाने वाला काम मैं ही हूँ जितने सात्विक राजस तामस पदार्थ हैं वे सब मुझसे ही उत्पन्ध हुए हैं परन्तु उनमें मैं नहीं रहता हूँ ए मुझमें हैं शत्व रज तम ए तीनों गुरों के भावों से यह सारा संसार मोहित हो रहा है इस कारण यह हिस्से परे मुझ अब्वे परमात्मा को नहीं जानता मेरी यह गुर्मई और दिब्यमया अतियंत दुस्तर है जो मुझको अनन्य भाव से भजते हैं वे इस माया को पार कर जाते हैं और जो पापी मूड नराधम माया ने जिनका ज्यान हर लिया है और आसुरी भाव ग्रहड किये हुए मुझको नहीं पाते हैं ये भारत से श्टर जुन चार प्रकार के मनुष्य मुझको भजते हैं दुखिया जिग्यासू आईश्वर्य की कामना करने वाला और ज्यानी जिनमें सदा मुझमें एक अग्रचित और केवल मेरी क्योंकी मैं ज्यानी हूँ अतियंत प्रिय हूँ और वह मुझको प्रिय है यद्यपी से अपसे भक्त अच्छे हैं तथा प्रिय ज्यानी तो मेरी आत्मा ही है क्योंकी वह मुझमें ही मन लगाकर मुझको ही शरूत्तम गतीमान मेरा ही आस्रे गहर करता है उनमें जन्म के अनंतर ज्यानी मुझे पा लेता है ऐसा महात्मा अतियंत दूरलव है सब जगत को वाशुदेव मैं समझें अपनी अपनी प्रकृती के नियम के अनसार मनुश्य भिन भिन कामों वाशनाओं से अज्यान में डूब कर उन फलों की चाहना से अन्य देवताओं के अधीन होकर उनकी उपासना करते हैं खे अरजुन जो भक्त स्रधा पुर्वक जिस जिस देवता का पूजन किया करते हैं उन पूर्सों की उस राध को मैं द्रिध कर देता हूँ वह उस्रद्धा से युक्त होकर उस देवता की अराधना करता है फिर उसको मेरे ही रचे हुए काम फल प्राप्त होते हैं परंतु उन अल्प बुद्धी वालों का फल नास्वान है देवताओं की अराधना करने वाले देवताओं को मिलते हैं और मेरे भक्त जन मुझ में मिल जाते हैं मेरे अब्याय अत्युतम शरूप को न जानकर मंद बुधी लोग मुझे अब्यक्त को ब्यक्त देहधारी मानते हैं मैं योग मायाशे आच्छादी थोने के कारण सबको नहीं देखता हूँ उसमें मूढ लोग अनादी तथा विनाशी मुझे को नहीं जानते हैं हे अर्जुन मैं भूत भविश्य और बर्तमान के सप्रारियों को जानता हूँ पर मुझे कोई भी नहीं जानता हे भारत हे परतन इच्छा और द्वे सुत्पन होनी वाले शुक दुक आदी द्वंदों के मुझ से जगत के सभी प्रारी भ्रम्स में फस जाते हैं जिन पुण्य आत्माओं के पाप नश्ट हो गए हैं वह पुरुस द्वंद के मुझ से छुट कर दिध निश्चे करके मेरी भक्ती करते हैं जो मेरा आस्रे लेकर जीवन मरड के दूर करने के अर्थ प्रियत्न करते हैं वे पुरुस परंब्रम्हा आत्म ज्यान और संपूर करन को जानते हैं जो आदिभूत अदिधेव और अधिग्य इन सबसे व्यपक मुझ में जान आते हैं वे शमाधी निश्ट पुरुस मरड काल में भी मुझ को जानते हैं स्री नारायर जी बोले हे लच्मी अब सात्मी अध्याय का महात्म सुनो एक पतिल नामक नगर है जिन में संकू करवैश्य रता था वह ब्यापार करने को नगर के बाहर कहीं को जाता था रास्ते में संकू कुड को सर्पने डसा वह मर गया उसके साथ ही उसकी दाह क्रिया कर आगे को सिधारे जब लटकर घर में आए उसके पुत्र ने पूछा मेरा पिता संकू कर कहा है उन ब्यापारियों ने कहा तेरे पिता को सर्पने डसा था वह मर गया और यह पदात तेरे पिता का है तू ले ले एक करोड रुपया दिया और उसकी गती कराने को कहा क्योंकि वह अवगती मरा था उस बालक ने अपने घर आकर ब्रामणों से पूछा की सर्प डसी की गती कैसी कराने चाहिए पंडितों ने कहा नारायर बली कराओ उर्द के आते का पुतला बनाया चुन्या चढ़ाई जैसी विधी किया बहुत ब्रामण जिवाये स्रधा फिंड पत्तल कराया बाकी द्रब्य जो चारो भाईयों ने बाटा एक पुत्र ने कहा जिस सर्पनी मेरे पिता जी को काटा है मैं उसको मारूंगा उन ब्यापार्यों से पूछा वह ठवर मुझे बताओ जहां मेरा पिता संकुकर मरा है ब्यापार्यों ने कहा चल ले चलते हैं वहां ले जाकर खड़ा किया देखा तो वहां एक बामी है जिसम की तंदली के साथ खोदने लगा जब छेद बड़ा हुआ वहां से एक सर्प निकला कहा तु कौन है इस ब्रकार बालक ने कहा मैं संकुकर का पुत्र हूँ जिसे सर्प ने मेरे पिता को मारा है मैं उसको मारूंगा तब सर्प ने कहा हे पुत्र मैं तेरा पिता हूँ तु मुझे अवश्य अधम देह से छुड़ा और मुझे मत मार यह मेरा पूर्व का कर्म था शुमैने भोगा तब पुत्र ने कहा हे पिता कोई यतन बताओ जिससे मेरा उध्यार हो तब उस सर्प ने कहा ही पुत्र किसी गीता पाठी ब्रामण को घर में भोजन करवा और उसकी सीवा कर उसकी आसिरबाद से मेरा कल्यार होगा तब उस बालक ने अपने घर और नगर में जितने गीता का पाठ करने वाले थे तीन सब को बुला कर गीता जी के साथमे अध्यार का पाठ कराया और उनको भोजन करवाया तब उन साधो ब्रामणों ने आसिरबाद दिया तद काल वह अधम देह से छुटकर देह देह पाठ बिमान पर चड़कर आकाश मार को जाता हुआ अपने पुत्र को धन धन्य करता बैंकूंठ धाम में जा पहुचा पहुचा पहुचा